सासाराम जिले की सच्ची घटना मैं आपके सामने लेकर आई हूँ, जिसमें एक भिखारन सुबह सुबह भीख मांगने के लिए एक घर के बाहर खड़ी रहती है और उसी घर की बन जाती है वो मालकिन। आइए जानते हैं कौन थी वो महिला और कैसे वो एक घर की मालकिन बन जाती है जिसके पास खाने तक के लाले थे। नमस्कार, मैं Mahakchoudhary आज आपके सामने फिर से एक ऐसी सच्ची कहानी लेकर आई हूँ जिसे सुनकर आपको भगवान पे विश्वास हो जाएगा कि आप भगवान जो है वो किसी की भी किस्मत को कभी भी पलट सकता है। तो शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की कहानी में एक भिखारन जो कि सुबह सुबह भीख मांगने के लिए निकली है और एक घर पर जोर से आवाज लगाती है कि साहब कुछ खाने के लिए दे दो, दो दिन से कुछ नहीं खाया है, कुछ खाने के लिए दे दो। जिसके हाथ में एक कटोरा था और एक कंधे पर एक पोटली टकी हुई थी, कपड़ों से बंधी हुई, मैले कुचैले से कपड़े उसमें लग रहे थे। अब वो बार बार आवाज लगाती है लेकिन उस घर में से कोई नहीं निकलता है। जैसे ही वो सोचती है कि शायद घर में कोई नहीं है, वो पलटती है, वापस जाने लगती है। तभी अंदर से आवाज आती है, रुकिए रुकिए, माफ कीजिएगा, मैं बाथरूम में था इसीलिए मुझे आने में समय लग गया। इस बात को वो सुनती है, वो पलटती है, लेकिन जो व्यक्ति सामने से आ रहा था उसका नाम था कमल, जिसकी उम्र बत्तीस साल थी। वो जैसे ही उस भिखारन को देखता है तो कहता है कि मैंने तुम्हें कहीं देखा है। तभी भिखारन कहती है कि साहब मैं सारा दिन भीख मांगती रहती हूँ, हो सकता है कहीं आपने मुझे भीख मांगते हुए देखा होगा। इस बात पर कमल कहता है कि नहीं, मैंने तुम्हें कहीं और देखा है, तुम्हारा नाम नंदिनी है ना, तुम ललिता की फ्रेंड हो ना। जैसे ही वो ये बात कहता है तो अब जो भिखारन है वो अपना नाम सुनते ही कहने लगती है, हाँ साहब मैं ही नंदिनी हूँ और ललिता मेरी फ्रेंड थी, आप कौन? तभी वो कहता है कि मैं ललिता का पति, जिससे तुम मजाक किया करती थी, जीजू जीजू कहकर मुझे चिढ़ाया करती थी बात बात पर, आज तुम्हारी ये हालत कैसे हो गई? तभी नंदिनी कहती है कि मेरी हालत मेरी हालत तो मुझे खुद ही नहीं पता कैसे हो गई। छोटी सी उम्र में माता पिता ने शादी कर दी थी। शादी जिस लड़के के साथ होती है वो किसी भी बात में तवज्जो नहीं देता है, हर बात पर लड़ाई करता है, कोई भी मेरी बात नहीं मानता है और उसी चीज को मैं बर्दाश्त नहीं कर पाती हूँ। बात बात पर वो मुझे टॉर्चर करता है, मुझ पर हाथ उठाता है और इसी वजह से मैं उसे छोड़ देती हूँ। जब मैं उसे छोड़ती हूँ तो मैं अपने गांव चली जाती हूँ और गांव में अपने घर में रहती हूँ। घर में रहते समय जो मेरी माँ है उसका देहांत हो जाता है और अब मेरे भैया भाभी रहते हैं और भैया भाभी को मैं एक पलक नहीं सुहाती हूँ। वो मुझसे कहते हैं कि तुम इतनी अच्छी लड़की नहीं हो, तुम यहाँ से चली जाओ, अपना गुजारा खुद से करो। और खाने पीने की छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर भी मुझे रोक टोक करते रहते हैं। बात बात पर मेरी भाभी मुझे ताना देती है।
इसीलिए मैं वहाँ से निकल आई और अब मैंने नौकरी करना चाहा। कई कंपनियों में मैंने नौकरी करी, लेकिन जैसे जैसे नौकरी को कुछ समय होता, सैलरी का वक्त नज़दीक आता, तभी किसी ना किसी की नज़र गंदी मुझ पर पड़ जाया करती और इस चीज़ से मैं बहुत परेशान हो चुकी थी। अपने आप को बचाते बचाते मैं थक चुकी थी। फिर मैंने सोचा कि घरों में काम किया जाए। घरों में तो महिलाएं भी होती हैं, सब परिवार वाले होते हैं, तो यहाँ पर ऐसी कोई बात नहीं होगी, लेकिन घरों में भी लोगों ने मेरा शोषण करना चाहा, जिस चीज़ से मैं बिल्कुल परहेज करती थी और इसीलिए मैंने वो काम भी छोड़ दिया। अब मैं भीख मांगती हूँ, कोई देता है तो ठीक है, नहीं देता है तो आगे बढ़ जाती हूँ, लेकिन मैं सेफ हूँ, मेरी इज्जत सेफ है। इतना वो कहती है। इस बात को सबको सुनकर कमल कहता है कि कोई बात नहीं, जो हुआ वो भगवान ने किया, अब इसमें हम और आप क्या कर सकते हैं। तभी नंदिनी कहती है कि ललिता कहाँ है, तो वह कहता है कि ललिता मुझे छोड़कर चली गई है। ललिता एक लड़के से प्यार करती थी और उसका प्यार मुझ पर भारी पड़ गया, मैं उसे अच्छा नहीं लगता था, अब वो उसी के प्यार में पागल थी और वो मुझे छोड़कर उसके साथ चली गई। इतना सुनती है, वो भी कहती है कि अब जो होना था वो हो गया, क्या कर सकते हैं। और कहती है ठीक है साहब, मैं चलती हूँ, गलत घर में आ गई थी। हंसते हुए कहती है कोई नहीं, मेरी किस्मत है। लेकिन तभी जो लड़का है कमल, वो कहता है कि अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं तुमसे क्या एक बात कह सकता हूँ। तभी नंदिनी कहती है क्यों नहीं, कहिए। तभी वो कहते हैं कि क्या तुम मेरे घर में मालकिन बनकर रह सकती हो, क्या तुम मुझसे शादी कर सकती हो। इस बात पर नंदिनी हैरान सी होती है कि ये क्या मेरी किस्मत एकदम से क्या ऐसे पलट सकती है, उसे विश्वास नहीं होता है। और वो एक बार दोबारा से कमल से पूछती है आप क्या कह रहे हो। तभी कमल कहता है हाँ, मैं चाहता हूँ कि तुम मुझसे शादी कर लो। लेकिन यहाँ पर नंदिनी समझदारी से काम लेती है और कहती है कि आज तो आप मुझसे शादी करने के लिए कह रहे हो, लेकिन अगर तुम्हारी पत्नी वापस आ जाती है तो तुम मुझे फिर से छोड़ दोगे, मुझे फिर से भीख मांगना पड़ेगा जैसे मेरे पहले पति ने मुझे छोड़ा था। मैं नहीं चाहती मेरे जीवन में ऐसे बार बार समय आए जिसको मैं रो रो कर काटूं। मेरा जीवन सही चल रहा है। तभी कमल विश्वास दिलाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा, मैं तुम्हारा भरपूर साथ दूंगा और हम दोनों शादी कर लेते हैं, हमारा खाने बनाने वाली हो रहेगी हमारे साथ तो हमारा घर की देखभाल अच्छे से हो जाएगी। बाहर कमाने वाले हम लोग हैं, हम आराम से कमा लेंगे। जो कमल था उसका खेतीबाड़ी का काम था और जो उसका भाई था छोटा वो नौकरी किया करता था। अब इस बात को सुनकर वो खुश हो जाती है और उसके साथ वो अंदर चली जाती है। अंदर जाते ही घर में एंट्री करने से पहले ही कमल उसके हाथ से कटोरा छीन कर बाहर फेंक देता है और उसके मैले कुचैले कपड़ों को भी बाहर ही फेंक देता है और उसे हाथ पकड़कर अंदर घर में प्रवेश करवाता है और कहता है कि आज मार्केट चलेंगे, तुम्हारे लिए कुछ नए कपड़े लेकर आएंगे।
वो कहती है ठीक है। तब तक उसका छोटा भाई वहां पर नहीं था। तभी नंदिनी कहती है कि मैं घर की साफ सफाई कर लेती हूँ, आप लोगों ने तो बहुत ही गंदा कर रखा है, उसके बाद खाना बनाएंगे। इस बात पर कमल खुश होता है और कमल अब ऊपर किसी काम से चला जाता है। नीचे नंदिनी झाड़ू लेकर घर में झाड़ू लगा रही होती है, तभी उसका देवर आता है और आने के बाद तुरंत कहता है कि आप कौन हो, क्या चोरी करने की मंशा से घर में आई हो, किस लिए आई हो, किसने आपको अंदर आने दिया? इतना वो कहता है। तभी नंदिनी कहती है कि अपने घर में आने के लिए किसी से पूछना पड़ेगा, और ऐसा कौन होता है जो अपने ही घर में चोरी करता है। वो इतने शब्द कहती है तो वो उसे हाथ पकड़कर निकालने लगता है, कहता है कि तुम्हारा घर कहाँ से हो गया, मैं और मेरा भाई रहते हैं, ये तो हमारा घर है। इतने में ही उसका बड़ा भाई ऊपर से झांकता है और कहता है अरे रुको, तुम दोनों लड़ो मत, मैं नीचे आ रहा हूँ, मैंने ही इन्हें अंदर बुलाया है। और वो नीचे आता है, अपने भाई को समझाता है कि ये हमारे साथ रह लेगी, खाना बना दिया करेगी, क्या हर्ज है इस चीज में। तभी छोटा भाई सोचता है और कहता है खाना बनाने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन एक जवान महिला हमारे साथ रहेगी तो लोग तरह तरह की बातें करेंगे। अगर आपको साथ ही रखना है तो आप इनसे शादी करिए, उसके बाद घर में भाभी बनाकर हम इनको रख सकते हैं। ये बात उसकी अच्छी लगती है और कमल अब गांव का जो मुखिया होता है उसे बुलाकर लेकर आते हैं और मुखिया से कहते हैं कि ये ऐसे इस तरीके से इसका तलाक हो चुका है और मेरी भी पत्नी मुझे छोड़कर जा चुकी है, अगर आपकी इजाज़त हो तो हम दोनों शादी कर लेते हैं। तो मुखिया जो है वो खुश हो जाता है, कहता है कि इसमें क्या बुराई है, इसमें तो अच्छा ही अच्छा है, दो लोगों का भला हो जाएगा। गांव के कुछ जाने माने लोगों को इकट्ठा किया जाता है और उन सब की मौजूदगी में मंदिर में उसी समय शादी की जाती है। और शादी के बाद वो महिला अब उस घर में बहुत अच्छे से रहती है। वो जो छोटा देवर है उसकी भी एक बेटे की तरह देखभाल करती है और कुछ ही दिनों में उसको भी एक बेटा हो जाता है। अब घर में दो से चार हो चुके थे, बहुत अच्छे से उनका दिन कट रहा था। बहुत ही खुश थी नंदिनी, अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझती थी कि मेरी किस्मत को भगवान ने बहुत अच्छे से पलटा है, क्योंकि जो कमल था ना ही तो उसमें शराब वगैरह की गंदी लत थी, वो जमींदारी किया करता था। खेतों पर जाने के बाद कभी कभार खेतों पर नहीं भी जाना होता था तो घर के कामों में उसके हाथ बटाता था, उसके साथ मेहनत से काम किया करता था, बच्चे को खिलाता था, बहुत ही प्यार से वो लोग रहते हैं। तभी एक दिन नंदिनी कहती है कि आज मुझे कुछ काम है, क्या आप तैयार होकर मेरे साथ चल सकते हैं? तभी उसका पति कमल कहता है क्यों नहीं, तुम्हारे लिए एक दिन क्या हम घूमने चलेंगे, बताओ तुम्हें कहाँ जाना है। लेकिन नंदिनी कहती है ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें बस मेरे मायके चलना है, क्योंकि जब मैंने घर छोड़ा था तो मेरी भाभी ने मेरे छोटी छोटी चीज़ों पर जीना हराम कर दिया था। मैं भी दिखाना चाहती हूँ कि मैं कितने ठाट बाट से रहती हूँ, कैसे मैं कपड़े पहनती हूँ, किस तरीके से कैसा मेरा पति है। और वो बिल्कुल तैयार हो जाता है कमल उसके साथ, दोनों जाते हैं। जाते ही नंदिनी अपनी भाभी के दरवाजे पर हंगामा खड़ा करने लगती है, कि चीख चीख कर कहने लगती है ये देखो, तुम तो कहती थी तुम्हें घर बसाना नहीं आता, आज देखो मेरा भरा पूरा परिवार है, मेरा बेटा है, मेरा पति है और मेरा देवर है घर पर।
तुमने तो बहुत चाहा था कि मेरा घर ना बसे, लेकिन देखो भगवान की करनी, मेरा घर बस गया है। अब इस चीज को सुनते ही अड़ोसी पड़ोसी भी आ जाते हैं। वो कहते हैं कि बेटा यहाँ बैठ जाओ, क्या परेशानी है, क्या हुआ, तुम तो बाहर गई हुई थी, तुम तो वहीं पर रहने वाली थी, तुम तो यहाँ आने ही नहीं वाली थी, बस यही हम सोच रहे थे। तभी वो बताती है कि मुझे इन्होंने घर से निकाल दिया था, लेकिन जब नंदनी है वो कहती है कि आप जो वो बुजुर्ग लोग कहते हैं कि बेटा यहाँ बैठ जाओ, यहाँ चाय पानी पियो, उनसे कहती है कि जब मेरे अपने भैया भाभी ने ही मुझे घर से निकाल दिया तो दूसरे लोग मेरी क्या ही रिस्पेक्ट करेंगे और कितने दिनों तक करेंगे। मैं अपने घर ही खुश हूँ, अपने घर ठीक हूँ। और इन्हीं शब्दों के साथ वो वहां से वापस चली आती है। वहां लोग बात बनाते हैं तरह तरह की और उन भैया भाभी को भी तरह तरह की बातें कहते हैं कि तुमसे अपनी ननद का आदर सम्मान नहीं किया गया है, तुमने बहुत गलत किया। और इन शब्दों के साथ वहां पर समाप्ति होती है। और यहाँ पर घर आने के बाद वो अपने पति को गले लगाकर बहुत खुश होती है और कहती है कि आपने मेरे जीवन में उजाला कर दिया, आपकी वजह से मैं संसार के सारे सुखों को जी रही हूँ। ये थी कहानी एक महिला की जो भिखारन बनकर आती है और उस घर की खुद ही मालकिन बन बैठती है। आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बहुत जल्द फिर आती हूँ ऐसी कहानी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।